हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे Education With Sahil जैम। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि बीएड की जो प्रवेश परीक्षा है वो 9 August को है, तो इसका कल एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है। तो इसमें जो कुछ अभ्यर्थी हैं वो लोग सवाल उठा रहे हैं कि जैसे वो लोग क्या किए थे कि अपना एग्ज़ाम सेंटर अपने होम डिस्ट्रिक्ट में सिलेक्ट किए थे, बट उनका जो सेंटर है अदर डिस्ट्रिक्ट्स में भेज दिया गया है। अदर डिस्ट्रिक्ट की बजाय करीब 250 से 300 किलोमीटर दूर उनका एग्ज़ाम सेंटर बनाया गया है। तो उनका क्या होगा ये वीडियो हम डिस्कस करेंगे। और जो आपका जैसे संडे को एग्ज़ाम पड़ रहा है तो लॉकडाउन सैटरडे एंड संडे को रहता है, तो उसमें आपको कैसे क्या करना होगा। एंड काफ़ी छात्र एंड इसमें आरोप कर रहे हैं कि एग्ज़ाम कैंसिल किया जाए या नहीं किया जाए। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपका एग्ज़ाम 9 August को होगा या कैंसिल अभी भी हो सकता है। तो वीडियो को पूरा देख लें, करीब 5 से 6 मिनट में आप लोगों को जानकारी दूंगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये आज की न्यूज़पेपर है। तो सबसे पहले मैं इसको रीड करता हूँ अच्छे से, फिर मैं आप लोगों को इसमें समझाता हूँ कि कैसे क्या होगा आपका। तो ये आप देख सकते हैं ये आज की लेटेस्ट अपडेट है कि बीएड की प्रवेश परीक्षा पर अभ्यर्थियों ने उठाए सवाल, यानी कि जो आपका एग्ज़ाम है 9 August को, उसमें कुछ अभ्यर्थी सवाल उठा रहे हैं। तो वो क्या सवाल हैं आगे देखते हैं, इसको मैं रीड करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इस हालत में 9 August को प्रस्तावित बीएड प्रवेश परीक्षा पर सवाल उठने लगे हैं। लखनऊ विश्वविद्यालय की ओर से प्रवेश पत्र जारी करने के बाद अभ्यर्थियों ने आपत्ति जताई है। जैसा कि आप सभी को पता है कि कोरोना संक्रमण डेली जो पेशेंट हैं इंक्रीज हो रहे हैं और आपका जो एग्ज़ाम है 9 August को है, तो प्रवेश पत्र इसका जो है परसों जारी कर दिया गया है। तो अभ्यर्थी इसमें आपत्ति जता रहे हैं। क्या आपत्ति है? अभ्यर्थी शक्ति राजभर ने सोशल मीडिया पर अपना प्रवेश पत्र साझा किया। वह कहते हैं कि उन्होंने प्रयागराज, कानपुर और लखनऊ के परीक्षा केंद्रों पर पेपर देने का विकल्प भरा था। उन्हें 250 किलोमीटर दूर बलरामपुर में M L K P G college में परीक्षा केंद्र आवंटित किया गया है। यानी कि एक अभ्यर्थी थे जो अपना एग्ज़ाम सेंटर प्रयागराज, कानपुर, लखनऊ मतलब सेलेक्ट किए थे अपना एग्ज़ाम सेंटर, और उनका जो एग्ज़ाम अब होगा 250 किलोमीटर दूर भेज दिया गया है बलरामपुर में। ये कॉलेज का नाम दिया गया है। प्रयागराज के ब्रजेश सिंह लिखते हैं कि उन्हें प्रयागराज में परीक्षा केंद्र का विकल्प भरा था, केंद्र इटावा में दे दिया गया है। कोरोना संक्रमण के मौजूद हालात में परीक्षा देने का मतलब जाना जान जोखिम में डालना है।
तो एक और अभ्यर्थी हैं, इन्होंने भी इलाहाबाद में सेलेक्ट किए थे, बट इनका इटावा भेज दिया गया है। आगे देखते हैं, प्रगति आज़ाद लखनऊ विश्वविद्यालय को अपनी आपत्ति टैग करते हुए सोशल मीडिया में लिखा है कि कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं, विश्वविद्यालय प्रशासन को व्यवहारिक सोच के साथ इस परीक्षा का फैसला लेना चाहिए। ये कह रहे हैं कि व्यवहारिक सोच के साथ इस परीक्षा का फैसला लेना चाहिए। अंकित गौर लिखते हैं, आगे देख सकते हैं आप लोग, अंकित गौर लिखते हैं कि इस हालत में अभ्यर्थी न तो परीक्षा केंद्र तक पहुंचेंगे और न ही परीक्षा दे पाएंगे। अभ्यर्थी रानू कुमार ने लिखा है कि परीक्षा केंद्रों पर भीड़ भाड़ के माहौल में अगर सिर्फ एक सैनिटाइजर की बोतल और मास्क काफ़ी होता तो देश के इस बीमारी को लेकर इसी खतरा न बढ़ता। तो इसको हम रीड कर लेते हैं, तो मैं आपको लास्ट में बताता हूँ क्या करना है क्या नहीं करना है। ये देख सकते हैं एएलयू ने तैयारी पर वीडियो जारी किया है, यानी कि लखनऊ यूनिवर्सिटी ने कल एक वीडियो जारी किया था। क्या जारी किया था? बीएड प्रवेश परीक्षा करा रहे लखनऊ विश्वविद्यालय की ओर से तैयारियों को लेकर एक वीडियो जारी किया गया है। इसमें राज्य समन्वयक प्रो अमिता वाजपेयी का कहना है कि प्रथम और द्वितीय और तृतीय वरीयता के आधार पर केंद्र आवंटित करने के बाद भी बहुत अधिक संख्या में अभ्यर्थी बच गए हैं, उनको अन्य शहरों में भेजा गया है। दावा है कि अभ्यर्थियों को सुविधा प्राथमिकता रही है। अभ्यर्थियों से अपील है कि वह अपने निश्चित होकर केंद्रों पर परीक्षा दें। देखिए जो आपका एग्ज़ाम है, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जिनका जैसे वो लोग अपने होम डिस्ट्रिक्ट्स में एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट किए थे तो उनका क्या होगा। तो देखिए आपका जो जहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर दिया गया है, यानी कि जिस डिस्ट्रिक्ट में दिया गया है, तो आपका एग्ज़ाम वहीं होगा। ये क्यों किया गया है? जैसे आप लोग अपना होम डिस्ट्रिक्ट्स में एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट किए थे तो वहाँ क्या हुआ कि लड़के ज़्यादा हो गए थे, तो इसी के कारण व्यवस्थाओं को अच्छे से सुव्यवस्थित करने के लिए आपका जो सेंटर है दूर भेज दिया गया है। तो इसी के कारण आपके डिस्ट्रिक्ट्स में सीटें ज़्यादा हो गई थी, यानी कि अभ्यर्थी ज़्यादा हो गए थे, तो इसी की वजह से आपका दूसरी जगह पे सेंटर बना दिया गया है। तो आपका ये जो सेंटर है आप कैंसिल नहीं होगा, वहीं आपको एग्ज़ाम देना होगा। दूसरा है जो आपका एग्ज़ाम टल सकता है या नहीं टल सकता। तो देखिए आपका एग्ज़ाम अब नहीं टल सकता, हंड्रेड परसेंट आपका एग्ज़ाम 9 August को ही होगा। फालतू की फेक न्यूज़ मत पढ़िए, आपका एग्ज़ाम 9 August को 100 परसेंट एग्ज़ाम होगा। आप लोग तैयारी में मन लगाइए, फालतू के चक्कर में आप लोग मत पढ़िए। उसके बाद बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि सैटरडे एंड संडे को जो लॉकडाउन रहता है उसमें हम लोग कैसे जाएंगे। तो देखिए जो ये अभी सैटरडे संडे का लॉकडाउन है ये केवल आपका जो है 31 जुलाई तक है, यानी कि 1 अगस्त से आपकी न्यू गाइडलाइन जारी की जाएगी। वैसे अगर फिर भी सैटरडे और संडे को लॉकडाउन लगता है तो आप लोगों के लिए कुछ नहीं होगा, आप लोग जा सकते हैं, अपना एडमिट कार्ड दिखा के जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों के लिए। वैसे भी 1 अगस्त को नई गाइडलाइन जारी की जाएगी गवर्नमेंट की तरफ से, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, कुछ नियम आएगा आप लोगों के लिए। तो एग्ज़ाम आपका 9 August को ही होगा। तो अगर कोई आप लोगों को जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आप लोग तैयारी करते रहें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं चैनल पे ऐसी ही वीडियो चलाता रहता हूँ जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा।